नमस्कार सेवर्थ किलास, कैसे हैं आप लोग, आसा है स्वस्त और मस्त होंगे पिछले किलास में हमने तीन ताल सिखा था और हमने आपको काईदा भी बताया था, काईदा लिख के आपको बताया था आज हम उस काईदा को बजाना सिखेंगे, जो उस काईदा को कैसे बजाना है तो अभी तक आपने हसादना सिखा, फिर ताल सिखा, दाजरा ताल सिखा, फिर कहरवा ताल सिखा और आज आप लोग काईदा सिखेंगे इससे पहले तीन ताल सिखा और आज तीन ताल का काईदा सिखेंगे काईदा जो है जैसे नाम है काईदा का तो काईदा जो है ये एक फारसी सब्द है तो काईदा मतलब होता है किसी नियम के अंतरगत आप जिस चीज को बजाते हैं उसको काईदा कहते हैं मतलब जिस हाथ को आप बहुत discipline में नियम में बंदिस में बजाते हैं वो काईदा होता है तो ये तीन ताल का जो काईदा है वो बिल्कुल इस तरह से है इसके बोल हैं आपको धा धा ते ते धा धा तुन ना ता ते ते धा धिन ना तो ये काईदे का बोल है ये पिछले वीडियो में मैंने लीख के आप लोगों को बताया था फिर से आप लोग सुन लीजिए ये जो काईदा है तीन ताल का हरे ताल में जैसे तीन ताल है तीन ताल के काईदे होते हैं, पल्टे होते हैं, टुकरा होता है, रेला होता है, ये सब बोल, सोलो परफॉर्मेंस, तबला का जो परफॉर्मेंस होता है, उसमें हम लोग बजाते हैं, जब ताल जैसे ताल है, उसमें भी काईदा है, उसमें भी पल्टा है, एक ताल है, उसमे ते ते धा धा तुन ना ता ता ते ते धा धा धिन ना तो इसकी ताली जो है वो पहले हम सिखेंगे ताली बिल्कुल तीन ताल के समान है जिस ताल का कैदा होता है उसकी ताली उसी ताल की होती है जैसे धा, धा, ते, टे, धा, धा, तुन, ना, ता, ता, ते, टे, धा, धा, धिन, ना, ये एगुन हो गिया, अब इसको हम दुगुन करेंगे, धा, धा, ते, धा, धा, तुन, ना, ता, ते, धा, धिन, ना, धा, ते, धा, धिन, ना, ता, ते, धा, धिन, ना, धा, ये दुगुन था, दुगुन में दो बार बोला जाता है, चोगुन में चार बार बोला जाता है, एगुन कर दबल दुगुन, दुगुन कर दबल अब हम लोग चौबधन टाली पर करेंगे। तो ये तो ताली हो गया। अब आए हम काईदा शीखते हैं। लोग कैसे बजाएंगे। तो धा धा ते टे धा धा तुन ना ता ता ते ते धा धा धिन ना धा, धा, टे, टे, धा, तुन, ना, का, का, टे, टे, धा, धा, धिन, ना, फिर से देखिए धा, धा, टे, धा, धा, तुन, ना, का, टे, टे, धा, धिन, ना, इसको हम ऐसे बजाएंगे धा, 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 धा तो इस धंग से हम काईदा बजाते हैं फिर से देखिया अब इसका हम दुगुन में बजाएंगे जैसे एगुन का एगुन कम स्पीड में होता है दुगुन जादा स्पीड में होता है एगुन का जो डबल होता है वो दुगुन हो गया अब दुगुन का जो स्पीड होगा इस काईदे का वो धाधा तेटे धाधा तुन्ना ताथा तेटे धाधा धिन्ना इसको इस प्रकार से बजाएंगे दूगुन में तो यह दूगुन था और अब हम चौगुन बजाएंगे तो चौगुन का डबल होगा तो अभी जो दूगुन था धा धा तेट इसका डबल इसको हम इस तरह से बजाएंगे लेकिन एक बात जो ध्यान रखनी है आप लोगों को जो एक गुन में सबसे पहले बजाना है फिर दूगुन में बजाना है फिर चौगुन में बजाना है आप एक एक स्पीड में नहीं बजाएंगे तो अभी हम लोग चौगुन देखेंगे, चौगुन कैसे बजाते हैं तो अभी हम लोग चौगुन कैसे बजाते हैं तो अभी आपने देखा काईदा का एगुन, दोगुन, चौगुन, अठगुन भी होता है तो यह अठगुन हुआ, लेकिन आप लोगों को अठगुनी में अभी नहीं बजाना है अठगुनी में अगर आप लोग बजाएंगे तो आपका हास खराप हो जाएगा सबसे पहले एगुनी में बजाना है, एगुनी में अच्छा बजाएंगे तो दोगुनी बजाएगे और दोगुनी जब अच्छा हो जाए चोगुनी बजाएगे तो ये आपका कैदा हो गया, तो पहले तीन ताल सिखा, तीन ताल का ये कैदा है, अब इस कैदे का पल्टा होता है, कैदा जो है वो हो गया आपका इंजन और पल्टा जो है वो डबा हो गया, इंजन का जो कोच होता है, इस तरह से कैदे के बहुत सारे पल्टे होते हैं, जिस जैसे इसे आप परकार बोल सकते हैं तो पल्टा जैसे सब्द है इसको हम पल्टा बोलते हैं तो पल्टा एक सिखेंगे, दो सिखेंगे, तीन सिखेंगे, चार सिखेंगे जितने पल्टा आप बजाएंगे उतना आपका हाथ डिसिप्लीन में होगा तो अभी आप कैदा बजा तब तक के लिए जाहिन